हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है आपकी अपनी Vet Talk सीरीज के इकतीसवें भाग के अंतर्गत, जो मैं आपके लिए हर Sunday के Sunday लेकर के आता हूं। जो ये Vet Talk सीरीज आपके लिए बहुत ही अच्छी नॉलेजेबल होती है और आपको बहुत ही ज़्यादा नॉलेज देती है। यदि अभी आप मेरे साथ नहीं जुड़े हैं तो पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन को भी दबाएं। बेल आइकन को दबाने के बाद में जो आल वाला ऑप्शन आता है उसको दबाएं ताकि भविष्य में आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय समय पर मिलती रहे। जो अपना चैनल है Vet pet and cattle, इसके अंदर आपको अच्छी से अच्छी और नॉलेजेबल वीडियो आपको हर समय ऐसे ही मिलती रहेंगी। मेरी वीडियो लंबी ज़रूर होती है, लेकिन वीडियो को आप कभी भी स्किप करके न देखा करें। वीडियो के अंदर आपको बहुत ही अच्छा नॉलेज मिलता है। यदि मैंने पिछले जो Vet Talk सीरीज है उसके अंतर्गत आपको मेंबरशिप के बारे में कुछ बताया था, तो किसी के ऐसे कमेंट्स भी आए थे और कुछ बंदों ने ऐसे नेगेटिव कमेंट्स भी आए थे। लेकिन इसका मतलब ये नहीं होता कि मेंबरशिप का मतलब ये नहीं है कि आप लोगों को जो आप कई ऐसे बंदे हैं वो कह रहे हैं कि पे देने पर ही जो अब है सर वो जवाब दे पाएंगे, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। मेरे को इतना वक्त भी नहीं मिलता कि मैं सारे दिन आपको जो मोबाइल है या लैपटॉप है उसके सामने मैं बैठ करके आप लोगों के कमेंट्स वो पढ़ता रहता हूँ। मैं भी समय निकाल करके इतना बिजी हूँ कि बहुत आप लोगों के लिए समय निकाल करके आपके लिए मैं वीडियो बनाता हूँ और आपको मैं मेरा नॉलेज देता हूँ। ये बात देखो आप, और फिर भी आप ऐसे कमेंट्स करते हैं, लेकिन आप थोड़ा इन चीज़ों का आप ज़रूर ध्यान रखें कि आपको जो ये नॉलेज ले रहे हैं इसमें आपको क्या पे लग रहा है। रही बात मेंबरशिप की, तो मेंबरशिप के अंदर ये है कि आपको यदि परफेक्ट नॉलेज चाहिए किसी चीज़ के बारे में, यदि आप किसी रोग के अंदर फंस गए हैं, किसी का treatment करते हुए फंस गए हैं, तो कौन सी medicine क्या है क्या नहीं देनी है, या किसी medicine को किस प्रकार देनी है, इन सभी के बारे में यदि आपको पूछना चाहते हैं तो उसको क्या कि आपको तुरंत जवाब चाहिए, तुरंत जवाब चाहिए तो आपके लिए कुछ पे तो करना ही करना पड़ेगा। आपको ये बात पे इसलिए करना पड़ेगा कि जो भी यदि आपको एक कमेंट्स या जो आप भी को जो नंबर दिए जाएंगे या आपको जो कुछ भी ग्रुप बनाया जाएगा उसके लिए जो मैं टीम बनाऊंगा वो टीम उसको रीडिंग करेगी, वो मेरे को बताएगी, तो उसके लिए क्या है उन्हें भी कुछ पे देना पड़ेगा। इसके लिए आपको ऐसा तो है नहीं कि आप लोगों का आप ही लोग पे देंगे तो मैं आप उन लोगों को पे दे सकूंगा। ऐसा है नहीं कि Vet pet and cattle को आप लोगों से पे चाहिए तो वो समर्थ है। Vet pet and cattle channel है वो बहुत समर्थ है, वो बहुत ही अच्छा नॉलेजेबल है, उनको ऐसी चीज़ों की कोई ज़रूरत नहीं है। फिर भी बहुत ऐसे बंदे हैं जिन्होंने मेरे पास कॉल भी किया था, मैसेज भी किया था, तो उन लोगों के लिए जो चैनल हैं, जो नॉलेजेबल चैनल होते हैं, उन्हें कुछ पे देना ही पड़ता है। ये बात आप ज़रूर ध्यान रखें। और जो भी मेंबरशिप ली जाएगी वो छः महीने और बारह महीने की दो स्कीम के तौर पर होगी। वो जल्दी आने वाली वीडियो के अंदर आपको बता दी जाएंगी कि उसके अंदर आपको क्या करना पड़ेगा, क्या न, उसके लिए आपको अलग से नंबर दिए जाएंगे, वहाँ पर आप कॉल कर सकते हैं, तभी आप उनसे कांटेक्ट कर पाएंगे और आपको जवाब भी मिलेगा। अब आपका ज़्यादा समय न गवाते हुए पहला मैं क्वेश्चन अटेम्प्ट करता हूँ। वो कहते हैं मोनानाथ सर मेरे पास लेब्रा डॉग है, उसको जगह जगह पर चकते बन जाते हैं और बाहर से बाल भी उड़ जाते हैं, डॉग को आप बताओ मैं क्या दवाई दूं। देखो डॉग को आपको यदि बाहर से चकते हैं, लेब्राडोर है, लेब्रा है डॉग तो आपको क्या है जी, आइवरमेक्टिन जो साल्ट वाले इंजेक्शन है, जैसे हाईटेक है, ये इंजेक्शन आपको एक एम एल, जैसे पचास, चालीस से पचास के जी बॉडी वेट है तो एक एम एल सबकट लगवाना है आप अपने डॉग को, और फिर सातवें दिन एक बार और रिपीट करवा देना है। और साथ ही साथ आपको एक लिक्विड देना है, जैसे स्टार कोट है, ये 20 एम एल पर डे के हिसाब से, क्योंकि इसके अंदर जो प्रोटीन्स होती हैं ओमेगा थ्री सिक्स नाइन, वैसे भी इनके बारे में जो ये प्रोटीन्स हैं इनके बारे में इनके बारे में आपको एक डिटेल से एक वीडियो लेकर के आऊँगा, डॉग के अंतर्गत ये क्या काम करती हैं, इसका क्या काम है। तो आप ये जो ये लिक्विड है स्टार कोट वो भी दे सकते हैं, एक स्किन कोट आता है एमएसडी का, वो भी आप दे सकते हैं। दोनों में से कोई सा भी आप ला करके आप अपने डॉग को 20 एम एल पर डे के हिसाब से लगातार आपको कम से कम दो से तीन महीने देना है। जो भी आप अपने लेब्राडोर डॉग की समस्या बता रहे हैं उनकी समाधान हो जाएगा। और साथ ही साथ आप मेडिकल से जो कीटोकोनाजोल साल्ट वाली टेबलेट आती है, साल्ट दिख रहा आपको कीटोकोनाजोल टेबलेट, ये आपको एक टेबलेट पर 20 केजी बॉडी वेट, यदि आपका डॉग का वेट 20 केजी है तो आपको एक टेबलेट देनी है, यदि 40 केजी है तो आपको दो टेबलेट लगातार कम से कम 10 से 15 दिन देनी है। जो भी हेयर प्रॉब्लम आपके डॉग की, उनकी समस्या का समाधान हो जाएगा। और यदि आपके हेयर प्रॉब्लम है डॉग के बारे में तो उसके लिए मैं आपको एक अलग से और वीडियो बना दूंगा। अब पशुपालन चैनल कहते हैं, सर मेरी एक गाय के डिलीवरी के बाद भी naabi me paani उतर गया और आज पांचवा दिन है, बहुत परेशान हूँ, प्लीज़ इलाज बताएं। देखो यदि ऐसी कंडीशन है तो मैं आपको ज़्यादा डिटेल में जाकर के न जाकर के आपको जो इंजेक्शन बताता हूँ, जो ये इंजेक्शन है एक तो रिमोट वेट जिसके अंतर्गत साल्ट आता है फ्रीसुमाइड, ये आपको 10 से 15 एम एल के बीच में इंट्रामस्कुलर लगवाना है इंजेक्शन। और साथ ही साथ आपको लगाना है जो विरबे कंपनी का आता है मेग्लोडाइन, ये इंजेक्शन लगाना है 20 एम एल इंट्रामस्कुलर या इंट्रावेनस। ये लगातार आप दो दिन आप अपनी जो भैंस है, गाय, अच्छा गाय है, उसमें आप ये इंजेक्शन लगा सकते हैं। ये लेकिन ये एक बात आप जरूर ध्यान रखें, जो भी मैं ये इंजेक्शन बताता हूँ, यदि आप प्रॉपर, यदि आप किसी वेटरनरी डॉक्टर से आप ये इंजेक्शन लगवाएं या उनकी देखरेख में ही लगाएं, क्योंकि यदि आपको इंजेक्शन लगाना आता नहीं है, यदि आपको प्रॉपर है लगाना आता है तो आप ये इंजेक्शन यूज में ले सकते हैं। शोभक राजपूत कहते हैं pregnant pashu ki health बनानी है, कौन सी मेडिसिन यूज करें सर प्लीज। शोभक राजपूत, देखो यदि आपका पशु pregnant है और उसकी हेल्थ बनानी है, यदि कोई भी यदि pregnant पशु होता है तो उसकी यदि हेल्थ बनानी है तो उसके लिए प्रॉपर मात्रा में प्रोटीन की आवश्यकता होती है। यदि आपका जो पशु pregnant है तो उसके लिए सबसे ज़्यादा मात्रा है प्रोटीन, आयरन, कैल्शियम, फाइबर, उनके बारे में आपको सख्त आवश्यकता होती है। यदि आपके पशु को, जो आपका पशु कमज़ोर है या आपके पशु के अंदर इम्यूनिटी पावर कम है तो इसके लिए मैं आपको जो पाउडर बताऊंगा वो है जैसे एलएमबी कंपनी का एक खुराक आता है पाउडर, इसके अंदर पर्याप्त मात्रा में प्रोटीन होती है। वैसे बहुत से ऐसे पाउडर आते हैं, लेकिन जो एलएमबी कंपनी का जो खुराक पाउडर है उसका अच्छा रिजल्ट है। ऐसी बात नहीं है कि जो मैं ये पाउडर बता रहा हूँ वही पाउडर या लिक्विड या इंजेक्टेबल बताता हूँ जिसके बहुत अच्छे रिजल्ट मेरे को मिलते हैं, या जो हमारे डॉक्टर हैं उन लोगों को अच्छे रिजल्ट मिलते हैं, उन्हीं के बारे में आप लोगों को बताया जाता है। तो ये जो खुराक है ये आपको डेढ़ सौ से तीन सौ ग्राम, यानी डेढ़ सौ ग्राम से लेकर के तीन सौ ग्राम पर डे के हिसाब से लगातार आप अपना पशु है उसको पंद्रह से बीस दिन तो दे ही दें। और साथ ही साथ आप जो मेनकाइंड की एक आती है फेरिकाइंड वेट, जिसके अंतर्गत आयरन मल्टीविटामिन्स का एक समूह होता है, ये आप अपने जो गाय है उसको 50 एम एल पर डे के हिसाब से जो pregnant पशु है, गाय या भैंस किसी को भी 50 एम एल पर डे के हिसाब से लगातार कम से कम आपको 20 दिन तो ये जो लिक्विड या पाउडर है वो आप अपने पशुओं को देने ही देने हैं। इन बात का आप जरूर ध्यान रखें। अब महेश गुज्जर कहते हैं, सर मेरी एक भैंस है जो हर दो तीन महीने पर बीमार होती है, कृपया इलाज बताएं, तापमान भी कम रहता है 100 डिग्री सेंटीग्रेड से। यदि देखो, यदि आपकी भैंस जो है बहुत कम समय में यानी दो तीन महीने में बीमार होती रहती है तो इसके लिए आपको क्या करना चाहिए, आपको ये है कि आप प्रॉपर मात्रा में उसको मल्टी विटामिन्स या मल्टी मिनरल्स जो पाउडर आते हैं वो आपको देने ही देने हैं, वो भी लंबे समय तक। तो मैं जो आपको पाउडर बताऊंगा वो पाउडर आपको जो विरबे कंपनी का आता है, chelated Agrimin super, chelated Agrimin super के नाम से जो पाउडर आता है वो पाउडर आप अपनी जो भैंस है उसको 50 से 100 ग्राम पर डे के हिसाब से लगातार दो महीना, ध्यान रखना दो महीना तो देना ही देना है, जो चिलेटेड एग्रीमिन सुपर के नाम से आता है। यानी कम से कम आप अपनी जो भैंस है उसको पाँच से छः के जी पाउडर तो खिलाना ही खिलाना है। और साथ ही साथ यदि आपकी भैंस, जब भी यदि आपके पशु जो भैंस है उसका Temperature लो होता है या जो खाना पीना कम कर देती है तो आपको क्या करना चाहिए, तो जो ईरा कंपनी की एक हिपाटोनिक प्लस आती है जेल, हिपाटोनिक प्लस, वैसे बहुत सी ऐसी जेल आती है, लेकिन मैं जो आपको बता रहा हूँ ये हिपाटोनिक प्लस 300 ml लगातार तीन दिन आप अपनी भैंस को दें। जो आप ये बता रहे हैं कि मेरी भैंस बहुत कम समय में बीमार हो जाती है या कम समय में आपकी भैंस है वो खाना पीना कम कर देती है, तो मैं आपको ज़्यादा जो पाउडर है या लिक्विड न बताते हुए आपको जो एक पाउडर है चिलेटेड एग्रीमिन सुपर जो विरबे कंपनी का आता है वो देना है, और जो एक ईरा की जो हिपाटोनिक प्लस है वो 300 ml लगातार तीन दिन देनी है। जब भी यदि आपके पशु बीमार होने की स्थिति में हो तब आपको जो ईरा कंपनी की हिपाटोनिक प्लस है वो यूज में लेनी है। अब कई ऐसे बंदे भी कहेंगे कि सर आप तो जो विरबे कंपनी का है वो प्रोडक्ट के बारे में आप बहुत ज़्यादा बताते हैं, ऐसी बात नहीं है।
जो भी कंपनी है, जो भी अच्छे ब्रांड है, जिनका हमें अच्छा रिजल्ट मिलता है, उन्हीं के बारे में आप लोगों को बताया जाता है। आप मेरे चैनल पर कम से कम 200 वीडियो बनी हुई होंगी, आप जाकर के देख सकते हैं। और यदि आप लोगों ने यदि किसी पशु को यदि आपने जो लिक्विड पाउडर या दिया होगा या टेबलेट दी होगी तो उसमें रिजल्ट तो आपको ज़रूर ही मिला होगा। ऐसी बात नहीं है कि किसी में आपको रिजल्ट नहीं मिला है। तो जो मेरा चैनल है वो आपको कभी भी बहकाता नहीं है किसी भी मेडिसिन और किसी भी पाउडर लिक्विड के बारे में। लेकिन आपको जो लिक्विड या पाउडर है, जो फिट सप्लीमेंट है, वो आप आराम से आप अपने पशुओं को खिला सकते हैं। और जो इंजेक्टेबल आते हैं, इंजेक्टेबल के बारे में मैं जितने भी बताता हूँ वो आप अपने पशु चिकित्सक की देखरेख में ही लगाएं ताकि आपका पशु भी स्वस्थ रहे। रही बात जो मैं एंटीबायोटिक इंजेक्शन के बारे में, मेरा मकसद क्या है, हर जो चैनल है अपना Vet pet and Cattle, इसके अंदर जो हर इंजेक्शन आते हैं उसके बारे में आप लोगों को डिटेल से बताया जाए। डिटेल से यानी आपको अच्छे तरीके से बताया जाए ताकि इस इंजेक्शन के क्या-क्या उपयोग है, क्या-क्या साइड इफेक्ट है। तो इसका मतलब ये नहीं कि जो मैं इंजेक्शन बता रहा हूँ वो आप इंजेक्शन खुद ही यूज़ में लें, पशु चिकित्सक की ज़रूर आप सलाह लें कि ताकि आपके नज़दीक जो पशु चिकित्सक है उनसे सलाह लेकर के ये इंजेक्शन आप ज़रूर लगाएं। यदि आपको कुछ लगाना आता है या आपको प्रॉपर treatment करना आता है तो भी आप यूज़ में ले सकते हैं। यदि आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो नीचे जाके आप कमेंट में भी लिखें और मेरी वीडियो को आप देखते खूब हैं, लाइक भी करते हैं, लेकिन क्या है कि आप सब्सक्राइब बहुत कम करते हैं। इसलिए आप वीडियो यदि देखते हैं तो आप कई ऐसे बंदे हैं जो वीडियो देखते जाते हैं लेकिन उस वीडियो जो मेरा चैनल है उसको सब्सक्राइब नहीं करते। लेकिन एक बात ज़रूर ध्यान रखें, आप Vet pet and Cattle channel को आप सब्सक्राइब भी करें ताकि आपको आने वाली वीडियो में अच्छी से अच्छी और नॉलेजेबल वीडियो आपको हर समय ऐसे ही मिलती रहेंगी। और मेरी वीडियो को आप लाइक भी करें और ये वीडियो आप अपने दोस्तों के साथ, पशुपालकों के साथ और जितने भी मेरे वेटरनरी स्टूडेंट उनके साथ आप शेयर भी करें। इसी तरह से आप मेरी वीडियो देखते रहें, इसी तरह से आप मेरे को प्यार देते रहें। Thanks, धन्यवाद।